आज हम सॉल्ट्स के बारे में पढ़ेंगे। जैसे हमने एसिड्स और बेसिस को कवर किया है, ऐसे ही सॉल्ट्स की स्टडी आज करते हैं। स्टार्ट करते हैं अपना पहला टॉपिक आज का, सॉल्ट्स। तो ये रिएक्शन आपने पहले भी देखी थी, NaOH plus HCl, it gives NaCl plus water। मतलब क्या है इस रिएक्शन का कि एसिड और बेस जो है वो रिएक्ट करके सॉल्ट बना रहे हैं और साथ में सॉल्वेंट जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो हम बोल सकते हैं कि जो सॉल्ट्स होते हैं उनके, उनको डिफाइन करना हो तो कैसे बोल सकते हैं, salts are produced by neutralization reaction. Neutralization reaction, acid और बेस की रिएक्शन को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं। दोनों एसिड या फिर बेस दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करते हैं। अब बात करते हैं इनके पीएच की, कि एक क्वेश्चन आता है कि सॉल्ट का पीएच क्या होगा। तो जो सॉल्ट का पीएच होता है वो डिपेंड करता है कि वो किस बेस और किस एसिड से मिलके बने हुए हैं, उनके नेचर पे इनका पीएच डिपेंड करता है। जैसे कि अगर बात करते हैं NaCl की, तो NaCl कैसे बना हुआ है, स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है। तो इसका पीएच क्या होगा, इन दोनों, ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देंगे तो जो इनका पीएच होगा वो भी न्यूट्रल होगा। और आपको पता है कि जो न्यूट्रल पीएच की वैल्यू कितनी होती है, सेवन, वाटर वाली जो होती है। अब बात करते हैं अगर जो बनने वाला सॉल्ट है वो बन रहा है स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से, तो यानी कि जो पीएच होगी सॉल्ट की वो किस पे डिपेंड करेगी, बेस पे डिपेंड करेगी। आ, क्योंकि जो एसिड है वो कम्प्लीटली न्यूट्रलाइज, एसिड तो कम्प्लीटली न्यूट्रलाइज हो जाएगा, तो इस पे डिपेंड करेगा। तो जो सॉल्ट होगा उसके पीएच की वैल्यू क्या होगी, ग्रेटर देन सेवन होगी। ऐसे ही salt of strong acid and weak base की बात करें तो जो सॉल्ट की पीएच होगी वो एसिड पे डिपेंड करेगी, जो स्ट्रॉन्ग पार्ट है, तो पीएच क्या हो जाएगी, लेस देन सेवन हो जाएगी। तो यहाँ पे हम ऐसे बोल सकते हैं कि जो स्ट्रॉन्ग पार्ट होता है, यानी कि मतलब जो सॉल्ट है वो कैस किससे मिलके बना हुआ है, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड और weak base that mean strong acid से बना है तो एसिड वाली पीएच होगी, यानी कि सात से कम होगी। और अगर वो बेस से मिल, स्ट्रॉन्ग बेस से मिलके बना हुआ है और वीक एसिड है उसमें, तो स्ट्रॉन्ग बेस यानी कि पीएच जो हो जाएगी वो ग्रेटर देन सेवन हो जाएगी। अब हम बात करते हैं, हमें कुछ सॉल्ट्स की स्टडी करनी है, तो उसकी प्रिपरेशन, उसकी प्रॉपर्टीज़, उनका केमिकल नेम, केमिकल फार्मूला, एक सॉल्ट तो पूछा ही जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो अपना पहला सॉल्ट शुरू करते हैं जिसका नाम क्या है, कॉमन सॉल्ट। तो कॉमन सॉल्ट का जो केमिकल नेम होता है वो सोडियम क्लोराइड होता है। <clears throat> केमिकल फार्मूला NaCl। तो बनता कैसे है, HCl plus NaOH, it gives NaCl plus water, यानी कि HCl और NaOH को जब हम मिक्स करते हैं तो NaCl जो कि कॉमन सॉल्ट है वो प्रोड्यूस होता है।
अब लार्ज स्केल पे चाहिए तो सी वाटर में आपको पता है जो समुद्र का पानी होता है वो खारा होता है। वो खारापन किस वजह से है? क्योंकि उसमें सॉल्ट्स होते हैं। तो बहुत सारे सॉल्ट्स होते हैं, उन सॉल्ट्स को, उनमें से एक सॉल्ट NaCl होता है, इन सॉल्ट्स को सेपरेट करते हैं तो NaCl जो है वो ऑब्टेन होता है। और अब <clears throat> next बात करते हैं कि जो कॉमन सॉल्ट है वो रॉक सॉल्ट, इससे भी प्रिपेयर करा जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है what is rock salt, define rock salt. तो जो रॉक सॉल्ट होता है वो क्या होता है, ब्राउनिश कलर के लार्ज साइज क्रिस्टल्स होते हैं और इनसे कॉमन सॉल्ट ऑब्टेन करा जाता है। इनका ब्राउन कलर की वजह क्या है, क्यों होता है ब्राउन कलर? इम्प्योरिटीज़ की वजह से। अब कॉमन सॉल्ट के यूजेस की अगर हम बात करें तो जो कॉमन सॉल्ट है वो रॉ मटेरियल का काम करता है और दूसरे चीज़ों को, दूसरे सॉल्ट्स को बनाने के लिए। जैसे इसमें, इससे बेकिंग सोडा बन सकता है, वॉशिंग सोडा बनता है। अभी हम आगे पढ़ेंगे इन सॉल्ट्स के बारे में। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक बेस है, ये बनाया जाता है, ब्लीचिंग पाउडर बनाया जाता है, ऐसी और भी बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है।